नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel crazy India पर आपका हार्दिक स्वागत है। लीवर के रोगियों के लिए अमृत है ये चार चीजें। दोस्तों, लीवर हमारे शरीर का बहुत महत्वपूर्ण अंग है। लीवर खराब होने पर शरीर की कार्य करने की क्षमता न के बराबर हो जाती है। आप अपने भोजन में जो इस वीडियो में हम बता रहे हैं चार चीजों को शामिल करें तो एक से तीन महीने में लीवर की बीमारियों जैसे liver Cirrhosis, fatty liver आदि में बीमारियों में अपना रिजल्ट देखिए। तो आइए दोस्तों जानते हैं इनके बारे में। पहला, पपीता। पपीता लीवर की बीमारियों के लिए सबसे सुरक्षित प्राकृतिक उपचार में से एक है, विशेष रूप से liver Cirrhosis के लिए। हर रोज दो चम्मच पपीता के रस में आधा चम्मच नींबू का रस मिलाएं कर और पिएं। इस बीमारी से पूरी तरह निजात पाने के लिए इस मिश्रण का सेवन तीन से चार सप्ताह के लिए करें। आंवला। आंवला विटामिन सी के सबसे संपन्न स्रोतों में से एक है और इसका सेवन लीवर की कार्यशीलता को बनाए रखने में मदद करता है। अध्ययनों ने साबित किया है कि आंवला में लीवर को सुरक्षित रखने वाले सभी तत्व मौजूद हैं। लीवर के स्वास्थ्य के लिए आपको दिन में चार से पांच कच्चे आंवले खाने चाहिए। सेब का सिरका। सेब का सिरका लीवर में मौजूद विषैले पदार्थों को बाहर निकालने में मदद करता है। भोजन से पहले सेब के सिरके को पीने से शरीर की चर्बी घटती है। सेब के सिरके को आप कई तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। एक गिलास पानी में एक चम्मच सेब का सिरका मिलाएं और इस मिश्रण में एक चम्मच शहद मिलाएं। इस मिश्रण को दिन में दो से तीन बार लें। नींबू। एक कागजी नींबू आधा पका हुआ लेकर उसके दो टुकड़े कर लें, फिर बीज निकालकर आधे नींबू के बिना कटे चार टुकड़े करें, पर टुकड़े अलग-अलग न हों। उसके बाद एक भाग में काली मिर्च का चूर्ण, दूसरे भाग में काला नमक अथवा सेंधा नमक, तीसरे में सौंठ का चूर्ण और चौथे में मिश्री का चूर्ण या शक्कर भर दें। रात को प्लेट में रखकर ढक दें। प्रातः भोजन करने से एक घंटा पहले इस नींबू की फांक को मंदी आंच पर या तवे पर गर्म करके चूस लें। सौ ग्राम पानी में आधा नींबू निचोड़कर नमक डालें, चीनी मत डालें और इसे दिन में तीन बार पीने से जिगर की बीमारी ठीक होती है। दोस्तों, इन प्रयोगों में सावधानी। दो सप्ताह तक चीनी अथवा मीठे का इस्तेमाल नहीं करना है। अगर दूध मीठा पीते हो तो चीनी के बजाय दूध में चार पांच मुनक्का डालकर मीठा कर लें। रोटी भी कम खाएं। अच्छा तो यह है कि जब उपचार चल रहा हो तो रोटी बिल्कुल न खाकर सब्जियां और फल से ही गुजारा करें। सब्जी में मसाला ना डालें। टमाटर, पालक, गाजर, बथुआ, करेला, लौकी आदि साग सब्जियां और पपीता, आंवला, जामुन, सेब, आलू बुखारा लीची आदि फल तथा छाछ आदि का प्रयोग करें। घी और तली वस्तुओं का प्रयोग कम करें। पंद्रह दिन में इस प्रयोग के साथ आपका लीवर सही हो जाएगा। तो दोस्तों, अगर आप भी या आपका कोई रिलेटिव लीवर की बीमारी से परेशान है तो उसको इस नुस्खे के लिए बोलिए। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हो तो प्लीज़ आप हमारी वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। इसके साथ साथ आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम ज़बरदस्त टिप्स लेकर आते हैं, जिससे कि आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और सुखमय जीवन जी सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।